सरकारी कागजों में मरा हुआ बुजर्ग जब अचानक मंत्री के दर्वार में पहुच गया तो अधिकारियों के होश उड़ गए और मंत्री महदय बुजर्ग की फरियाद सुनकर सन रह गए दरसल हर्याणा में सैकडों बुजर्गों को मरा हुआ दिखाकर उनकी पेंशन काट दी गई है जिसको लेकर बुजर्ग न केवल दरदर की ठोकरे खाने को मजबूर है बलकि सड़कों पर उतरकर अनोखे तरीके से विरोध भी कर रहे हैं ये तस्वीरें कैथल की हैं जहां कष्ट निवारन समीती की बैटक में पहुँचे तेरासी साल के बुजर्ग ने मंतरी मूलचन शर्मा के सामने अपना दुखडार हुया तो पेंशन विभाग की पोल खुलकर सबके सामने आ गई मंतरी जी आपके अधिकारियों ने उसे मरा हुआ घोशित कर दिया है और उसकी पेंशन काट दी है जिसके चलते हैं पिछले साथ महिनों से उसे पेंशन नहीं मिल रही कितने साथ से अपकी पैंशन पिल रही है क्या बोल ले ये अच्छा कितने उमर है बाबबा बास्टे राशी साल है पिछले कितने मिनना दानी मिल रही इब के बोले युगा दस में मिल जाएगी तो अधिकारी भी अपनी अपनी सफाई देने में किसी ने कहा कि टेकनिकल मिस्टेक कि चलते बुजर्ग की पैंशन कटी है तो किसी ने कहा कि अगले महीने से पैंशन शुरू हो जाएगी और जुतने महीने पेंशन नहीं मिली है वो भी खटा दे दी जाएगी पीड़े तो बुज़र्ग मंतरी और अधिकारियों के आस्वाशन से संतुष्ट तो है लेकिन क्या बुज़र्ग की पेंशन दुबारा से शुरू होगी इस पर कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी क्योंकि जिस तरह से अलग-अलग जिलों में ऐसे मामले लगातार सामने आ रही है उससे तो यही लगता है कि बुज़र्गों की पेंशन बड़े स्थर पर काटी गई है के इ defining के है कि जो मुज़र्गा जमी की जो मित्तुब जी उसकी तो ठीक करती है उसकी थीक करती है सब आर तक है तो आठ महीने के जो खाबधी करेंगे जहा मिलेंगे मुलाकात करा तो थीक कराईगे मंत्री जी आपकी जो गिर्वेंसिस कमेटियेज में आदा दर्जन से जो सिकायते हैं पहली ही सोल्व हो जाती हैं क्या कुछ जो मानते हो कि जिनको न्याय मिलना चाहिए वो परियादी बार बैठे हैं और बेवज़े की सिकायते जो यहां आती हैं अधिकारियों को नरिक्षन करना चाहिए तब ही लोग आते हैं लोगों के जैनकारी मिलती है गियर्वेंस पे जाने थीक है उनका रास्ता निकलता है उनका जो परिशानी हो खतम होती है। सीम खतर ने रोह तक में जंतर दर्वार लगाया जिसमें पेंशन कटने से परिशान बुजर्गों को सीम ने भरोसा दिलाया कि उनकी पेंशन अगले महिने से शुरू हो जाएगी।